तो देखो भैया सीईटी के बारे में दोबारा से बोल देता हूँ कि अगर सीईटी आ जाता है, फ़ायदा किसका है, नुकसान किसका है, ये सारी बातें, किसका पेपर होगा, किसका नौकरी होगा, किसका नहीं होगा। SSC वालों का फ़ायदा है, रेलवे वालों का फ़ायदा है, बैंकिंग वालों का फ़ायदा है। समझो, जैसे मानो कि मैंने आज भी एक डिस्कशन किया अपने गुरुकुल में, वहीं पर भी बच्चों को बताया कि अगर मानो इस कमरे में सौ लोग बैठे हैं, ठीक है, जहां पर पचास लोग जो हैं वो एक ग्रुप के हैं, मानो SSC के हैं, ठीक है, या एग्जाम्पल मान लो पचास लोग रेलवे के हैं, ठीक है, उसके बाद मानो यहाँ पर जो चालीस बच्चे बैठे हुए हैं ना, वो आपके किसके हैं, तो वो आपके SSC के हैं, और दस बच्चे ऐसे हैं जो बैंकिंग के हैं। तो मुझे अगर कोई जनरल फंडामेंटल लेकर चलना है या कुछ ऐसा नियम लेकर आना है, ठीक है, तो मैं किन बातों को ध्यान रखूंगा। मैं यहाँ पर संविधान तो रचने जा नहीं रहा हूँ कि भारत का हर नागरिक मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। मुझे एक ऐसा पैटर्न लेकर आना है जो, जो सभी के लिए एडजस्ट करना बड़ा आसान हो जाए। तो नब्बे परसेंट जो आपका सिलेबस बेस्ड रहेगा ना, वो SSC और रेलवे के ही पैटर्न पर रहेगा, बैंकिंग के पैटर्न पर नहीं रहेगा। यानी जो स्टूडेंट SSC की तैयारी कर रहा है या थोड़ा रेलवे का तैयारी कर रहा है, उसको सीईटी आने के बाद लाभ हो सकता है, ठीक है, क्योंकि जो प्रीलिम्स का पेपर होगा वो ऑलमोस्ट सेम रहेगा। जैसे यूपीएससी का प्रीलिम्स देखते हैं, बीपीएससी का प्रीलिम्स देखते हैं, तो इनका प्रीलिम क्या होता है, क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। उसी तरीके से आपका जो सीईटी है उसका भी प्रीलिम्स क्वालिफाइंग इन नेचर है, तीन साल तक के लिए वो वैलिड है। उसके बाद जो स्टूडेंट बैंक के लिए जाएगा, बैंकिंग अपना मेंस लेगा, SSC के लिए जाएगा, SSC अपना मेंस लेगा, रेलवे के लिए जाएगा, रेलवे अपना मेंस लेगा। और जो ये आपका प्री का रहेगा, इसके आधार पर अलग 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 स्टेट एग्जाम्स को आप दे सकते हो। तो वही बात मैं आपको शुरू से कहने वाला हूं, शुरू से कह रहा हूं, अपने सिलेबस को कंप्लीट करते रहिए। और जो बच्चा SSC या रेलवे वाला स्टूडेंट है ना, मैं बोलूंगा तुम अपने सिलेबस को रट के घोल के पी जाओ। अगर तुम्हारे मन में इस बात का डर है कि जैसे मानो कि बैंकिंग का पूछ दिया गया तो क्या होगा, तो भैया बैंकिंग पूरा थोड़ी देगा तुमको, दस परसेंट बीस परसेंट चीजें बदलेंगी। हो सकता है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आ जाए जो यूपीएसआई में पूछा जाता है, हो सकता है सेट थ्योरी आ जाए जो यूपीएसआई में पूछा जाता है, हो सकता है आपको सिंप्लीफिकेशन कर सकता है। अब वो दस परसेंट बीस परसेंट बदलेगा तो जिस स्टूडेंट ने पहले से मेहनत कर रखी है उसका नुकसान नहीं है। समझ गए बात को, उसका नुकसान नहीं है, फिर उसको वो दस परसेंट और बीस परसेंट के ही पीछे भागना पड़ेगा। लेकिन जिसने पहले से नहीं किया उसका कितना नुकसान होगा सोचो। उसका नुकसान ये होगा कि पूरा सिलेबस ही उसको नया लगेगा, उसको हर एक पॉइंट पढ़ने की आवश्यकता पड़ेगी। जैसे मानो मेरा पूरा सिलेबस कंप्लीट है, कल के दिन मुझे पता चलता है कि सीईटी में आने के बाद सिर्फ दो नए टॉपिक पढ़ने हैं, तो बस मैं दो ही टॉपिक पर फोकस करूंगा ना, क्योंकि मेरा बाकी तो पूरा कंप्लीट है। लेकिन अगर सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है तो मेरे लिए हर टॉपिक नया है, हर सब्जेक्ट नया है, हर कुछ नया है, उस हिसाब से मेरे मेहनत का समय भी लगेगा और उसी हिसाब से मेरा सिलेक्शन भी निर्धारित होगा। तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें। सीईटी को लेकर बहुत ज्यादा घबराए नहीं, आप अपने सिलेबस पे स्टक रहें, खासकर SSC और रेलवे के स्टूडेंट, जितना आपने पढ़ा है उसी से ही पेपर में क्वेश्चंस आएंगे।
और इतना भी परेशान ना हो आ गया तो क्या होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब तक बाकी फॉर्म से जोर उस पर डालिए, सीजीएल पे डालिए, सीएचएसएल पे डालिए, पूरा मेहनत करिए, जिस दिन आएगा मुस्कुरा के पेपर देंगे, घबराने वाली बात थोड़ी है। ये तो एक और अच्छी बात है कि जहां तक हमारा जो लिमिटेशन होता था वो सिर्फ और सिर्फ सीजीएल और सीएचएसएल पर रहता था कि हम या तो इसका फॉर्म भरते थे नहीं तो इसका फॉर्म भरते थे। अब हमारे पास एक ऐसा खुला अखाड़ा है, जैसे कहते हैं ना कि पहले जो है मेरे पास मेरे गली में सिर्फ दो दुकानें थी, तो मेरे पास ऑप्शन थे या तो मैं इस दुकान से ले सकता हूँ, नहीं तो मैं इस दुकान से ले सकता हूँ, या दोनों से ले सकता हूँ। लेकिन सीईटी आने के बाद ऑप्शंस क्या है कि मेरे पास एक ही जो है फॉर्म भरना है मुझे, और इसके आधार पर मैं कई सारे दुकान से कुछ भी खरीद सकता हूं। जैसे मैं एक मॉल में घुसा, उस मॉल में ही सब कुछ है, उस मॉल में जूते का भी शोरूम है, उस मॉल में घड़ी का भी शोरूम है, उस मॉल में कपड़े का भी शोरूम है। तो मुझे अलग अलग मार्केट्स पे जाने की जरूरत नहीं है, मुझे सरोजनी या मुझे जो है लाजपत नगर या मुझे तिलक नगर जाने की जरूरत नहीं है, एक पर्टिकुलर जगह पर मुझे सब कुछ मिल रहा है। इसी तरीके से एक बच्चा जो होता है ना, स्टूडेंट होता है, उसको पता नहीं होता कि इसके अलावा और कौन-कौन से फॉर्म है जो हमारे पैटर्न पर आधारित हैं। उसको ये नहीं पता कि हरियाणा का कोई पर्टिकुलर एक ऐसा एग्जाम है जो प्योरली ssc पर आधारित है। उसको ये नहीं पता कि यूपी में भी बहुत ऐसी वैकेंसीज निकलती हैं या सेंटर में ही ऐसी बहुत ऐसी वैकेंसीज निकलती हैं जिसके लिए आप एलिजिबल हैं और उसमें कंपटीशन बहुत कम है। अगर आप फाइट करेंगे तो आसानी से बीट कर सकते हैं, आप अपना एक जॉब ले सकते हैं। तो ये नहीं पता होता, लेकिन जब से CET आएगा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो ये आपको फायदा करा देगा। सीजीएल में मैंने देखा अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स को बाहर होते हुए, तो जो अच्छे स्टूडेंट हैं, जैसे मानो दो नंबर से बाहर हो गए, एक नंबर से बाहर हो गए, CET आने के बाद वो बाहर नहीं होंगे। हो सकता है फिर उनको सीजीएल का पोस्ट ना मिले, लेकिन हाँ बाकी पोस्ट उनको मिल सकते हैं, जैसे सीएचएसएल का हो गया या उसी आधार पे जो छोटे-छोटे एग्जाम्स हो गए, तो उनकी मेहनत वेस्ट नहीं जाएगी। तो मैंने क्या कहा, विजेता कौन होगा CET आने के बाद? वही होगा जिसकी तैयारी अच्छी है। जिसकी तैयारी अच्छी नहीं है वो बड़ा प्रॉब्लमेटिक क्रिएट करेगा, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है।
इसके अलावा किसी भी भाई का कोई भी डाउट रहता है तो इस कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बता देना, मैं पर्सनली आप लोगों के हर एक कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, जानकारी मिली, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आगे लोगों तक भी अपने शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो।